केंदर सरकार द्वारा आज अपना बजट पेश किया गया है इस बजट में इस पार हिमाचल के लिए अलग से कुछ नहीं मिला है प्रदेश को सेव आयात शुलक बनाने के साथ रेलवे विस्तार की उमीद थी लेकिन बजट में इसकी घोशना नहोने पर प्रदेश कॉंग्र आशा जनक करार दिया है और कहा कि इस बजट में हिमाचल के लिए कोई आर्थिक पैकेज देने और रेल विस्तार के लिए बजट का प्रदान नहीं किया गया है प्रदेश में करोना की जलते प्रटन कारोबार बुरी तरह से चौपट हो गया है लोगों को उमीद थी कि इस बजट में प्रटक कारोबार को पट्रे पर लाने के लिए कोई बजट की घोशना करते लेकिन ऐसा कुछ नहीं दिया है इसके अलावा सेव आयात शुल्क भी नहीं बढ़ाया जबकि पिया मोदी सही तन्यनेताओं ने कई बार आयात शुल्क बढ़ाने की घोशना की है ले बजट जो प्रस्तुत किया फैनिस्ट मिस्टर नहीं मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि एक बहुत ही नीराशा जनक बजट रहा है किसी भी वर्ग को आप टेच कर रहे हैं आज देश के अंदर करोना के बाद जो सबसे बड़ी गंभीर समस्या है थी पूरे देश के अंदर चाहे वो बेरोजगारी की थी और महंगाई की थी हम समझते इस बजट में जो सबसे बड़ा फोकस होना चाहिए था वो यह गौर्मेंट का यह होना चाहिए था जो लोगों ने करोना के दौरान क्रोडों लोगों ने अपने रोजगार खोए और कामधंदे चौपट हुए कि सबसे पहले बजट के जरिये लोगों की मदद किस तरह से हो सकती थी कि वो अपने कामधंदे द्वारा से शुरू कर सके और लोगों के पास काम हो देश के अंदर और किस तरह से रोजगार का एक पूरा रोडमैट इस बजट में दिखना चाहिए था कि बेरोजगारी दे की त्रेस् किया और ना महंगाई को ले के कोई रोडमैप इस बजट में दिखना और किसानों की जो बाठ बार बार ये जो सरकार है सपने दिखाने वाली बात करती है हर वर्ग को सपने दिखाती है कि किसानों और बागमानों की जो आए है वो डबल होगी वो कब होगी वो कब आएगा वो टाइम आठ साल से उपर समय हो चुका इस सरकार का, जो इनुने आठ साल पहले जो गोशनाई की थी, जो सपनाई देश की जंता को दिखाये थे, किसानों को दिखाये थे, किसान 14 मीने तक सडकों पे बैठे रहे और उनकी कुछ समस्या है, उसको प्रॉपर डंग से अड्रेस नहीं हो पारे, तो हमें उमीद थी कि इस बजट में कुछ ऐसी दिशा, चाहिए वो प्रदेश की अगर हम बात करें, तो हिमाचल प्रदेश एक टूरिजम राज्य है, प्रेटन की द्रिष्टी से, जो नुकसान करोना के दो वर्ष में, हिमाचल प्रदेश के लोगों ने, जो पाई की पूरी उमीद थी कि इस बजट में कुछ ऐसी गोशना इमाचल प्रदेश के बारे में भी होगी, के चैनल के लिए शिमला से पुषपेंदर कुमार की रिपोर्ट